Class tenth, chapter name Practical Geometry Circles, और इसकी Misc-Exercise13 को हम सॉल्व कर रहे हैं, जिसका क्वेश्चन नंबर 3 जो है इसमें है जी फिलिंग द ब्लैंक्स। पहला पार्ट है इसका, the boundary of a circle is called dash, यानी कि जैसे एक सर्कल बना हुआ है तो इसकी बाउंड्री को हम क्या कहते हैं, तो याद रखें कि इसे हम सरकमफ्रेंस कहते हैं। यहाँ लिख भी देते हैं सरकम, सरकमफ्रेंस, ठीक है जी। और इसका जो फार्मूला है सरकमफ्रेंस का, इसको हम सी से रिप्रेजेंट करते हैं और हम इसको यूँ लिख सकते हैं जी, सी जो है सरकमफ्रेंस वो इक्वल होता है 2 times of pi into R. R is the radius of the circle, यानी सेंटर से लेके सर्कल ही की बाउंड्री तक का जो डिस्टेंस होता है, ये जो डिस्टेंस होगा ओ से लेके पी तक, इसको हम रेडियस कहते हैं, ठीक है जी। और पाई की अप्रॉक्सीमेट वैल्यू आपको पता ही है क्योंकि ये एक इरेशनल नंबर है, 3.14 होती है, या इसको हम 22/7 भी लिखते हैं, ठीक है जी। तो ये हो गया पार्ट। अब नेक्स्ट पार्ट सॉल्व करते हैं। इसमें लिखा हुआ है the circumference of a circle is called dash of the circle. जैसे अभी ऊपर डायग्राम हमने डिस्कस की तो ये उसी की रिवर्स डेफिनेशन है, मतलब कि, अ, सरकमफ्रेंस का अदर नेम क्या होता है जी, उसे हम बाउंड्री ऑफ द सर्कल कहते हैं। तो यहाँ पर हम, अ, इसको लिख देते हैं बाउंड्री, ठीक है, बाउंड्री ऑफ द सर्कल, ठीक है। तो ये इस तरीके से ये वही क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। इससे नेक्स्ट जो पार्ट आ रहा है पार्ट नंबर 3, इसको सॉल्व करते हैं। इसमें लिखा हुआ है the line joining 2 points of a circle is called dash, यानी कि एक लाइन जो सर्कल के 2 पॉइंट्स को ज्वाइन करने से बनती है उसे हम क्या कहते हैं। तो यहाँ पर अगर मैं सर्कल की डायग्राम ड्रा करूँ और एक लाइन, या चले सर्कल के 2 पॉइंट्स लेते हैं, जैसे उन्होंने हमें कहा है कि 2 पॉइंट्स को आपने मिलाते हुए एक लाइन बनानी है, ठीक है। तो चलें जी, ये इसी तरीके से एक लाइन बन जाएगी, चूँकि लाइन कहीं भी ख़त्म नहीं होती, दोनों तरफ हम एरो लगाएंगे। तो ये बेसिकली ऐसी लाइन को हम सीकेंट लाइन कहते हैं, सीकेंट, ठीक, सीकेंट ऑफ ए सर्कल, ठीक है। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, सीकेंट। अगर ये होता कि line segment joining the 2 points of a circle is called, तो फिर हम इसे कॉर्ड कहते हैं। अच्छा, यहाँ पर एक बात जो थोड़ी सी कंफ्यूजन प्रोड्यूस करी वो ये कि ये लाइन अगर पास कर रही है 2 पॉइंट्स से या इंटरसेक्ट कर रही है सर्कल को 2 पॉइंट्स पे, तो हम सीकेंट कहेंगे, ठीक है। लेकिन अगर हम यूं कह रहे हैं कि line joining the 2 points और हम इसको यहाँ पे आगे एक्सटेंड नहीं करते हैं, ठीक है, मतलब इस तरीके से आगे एक्सटेंड नहीं करते हैं, इसको मैं रेस कर देता हूँ, तो अदर वर्ड्स में अगर आप देखें तो ये तो फिर कॉर्ड ही बन गई, यानी कि एक लाइन एक लाइन जो, जो ज्वाइन कर रही है 2 पॉइंट्स को, ठीक है, सर, सर्कल के सरकमफ्रेंस के ऊपर मौजूद दो पॉइंट्स को ज्वाइन कर रही है, ठीक है। अब ये लाइन सेगमेंट ही बन गई है और इस लाइन सेगमेंट को हम कॉर्ड कहते हैं। तो यहाँ पे असल में जो सवाल है वो इस तरह का, इस नौइयत का है, ठीक है ना। बात को थोड़ा समझना है कि वो ज्वाइनिंग की वर्ड्स कह रहे हैं, वो ये नहीं कह रहे कि intersecting the two points of a circle, ठीक है। तो इस लिहाज से फिर हम ये कहेंगे इसका जो प्रॉपर आंसर बनता है वो कॉर्ड है, उसको हम यहाँ पे लिख लेते हैं। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं कॉर्ड, कॉर्ड, ठीक है जी। तो बात क्लियर होगी। थोड़ा सा स्टेटमेंट में जो फ़र्क है वो आपको पता होना चाहिए। और अगर ये यही जो है वो सेंटर से पास होती, मतलब इस तरह से ज्वाइन करती, तो इसी कॉर्ड को हम सेंट्रल कॉर्ड या डायमीटर कहते हैं, ठीक है ना। यानी ऐसी कॉर्ड जो सेंटर से पास हो सर्कल के, उसे हम कहते हैं कि वो क्या है, वो डायमीटर ऑफ the circle है, ठीक है जी। अब नेक्स्ट जो आ रही है स्टेटमेंट उसको समझते हैं। इसमें लिखा हुआ है कि the point of intersection of perpendicular bisectors of two non-parallel chords of a circle is called the center। यानी यहाँ पर ये पूरी स्टेटमेंट मैं लिख रहा हूँ, लेकिन मैं इसको समझाता हूँ अभी क्या बात की जा रही है कि the point of intersection of perpendicular bisectors of two non-parallel chords of a circle, यानी कि उस पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन को हम क्या कहेंगे जो कि दो नॉन पैरेलल कॉर्ड्स के जो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर से हासिल होता है पॉइंट, उसे हम कहते हैं सेंटर ऑफ द सर्कल. यानी इस बात को अगर हम रिवर्स में समझें कि अगर फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे चलें एक सर्कल ड्रॉ करता हूँ पहले, जैसे आप ये देख रहे हैं कि ये एक सर्कल है। अब मैं अगर इसकी दो कॉर्ड्स ड्रॉ करता हूँ, फॉर एग्जांपल एक कॉर्ड ये है ए बी, अब इससे नॉन पैरेलल एक और कॉर्ड ड्रॉ कर लेते हैं, चलें इसको मैं कह देता हूँ इधर से इस तरह से ड्रॉ कर लेता हूँ मैं, ठीक है, या इसको थोड़ा सा इसकी डायरेक्शन को और चेंज कर लेता हूँ मैं, इस तरह से कर लेता हूँ सी डी, ठीक है, इस तरीके से। अब अगर मैं ए बी का भी राइट बाइसेक्टर ड्रॉ करता हूँ जो कि इसके मिड पॉइंट से ए बी के पास करता है और 90 का एंगल बनाती है लाइन सेगमेंट, ये चलें एक लाइन ड्रॉ करते हैं। और इस तरह सी डी जो लाइन सेगमेंट है इसका भी अगर मैं राइट बाइसेक्टर ड्रॉ करता हूँ जो सी डी के साथ 90 का एंगल बनाए और इस तरीके से परपेंडिकुलर हो, 90 का एंगल बनाते हैं, मिड से पास हो, तो आप देखेंगे दोनों जो राइट बाइसेक्टर हैं वो एक पॉइंट पे आके मीट करेंगे, ठीक है। अब इस ओ पॉइंट से अगर आप ए का डिस्टेंस देखेंगे तो उतना ही होगा जितना ओ का बी से डिस्टेंस है, और ओ पॉइंट का अगर आप सी से लेंगे डिस्टेंस तो उतना ही आएगा जितना ओ पॉइंट का डी से डिस्टेंस है, ठीक है। और इसी तरीके से अगर आप ए सी का भी राइट बाइसेक्टर ड्रॉ करेंगे तो आप देखेंगे कि वो भी इसी ओ पॉइंट से पास करेगा। तो कहने का मकसद ये है कि ओ जो है वो एक ऐसा पॉइंट है जिसका फासला ए से, बी से, सी से और डी से सबसे बराबर आ रहा है। इसका मतलब कि जब भी आप कॉर्ड्स के राइट बाइसेक्टर्स ड्रॉ करेंगे तो वो हमेशा सेंटर ऑफ द सर्कल पे आके मीट करेंगे, तो इसे हम कहते हैं सेंटर, इसलिए हमने यहाँ पे सेंटर लिखा है।
अब क्वेश्चन में जैसा कहा गया कि circles having three points in common will dash, तो देखिए जैसे ये एक सर्कल है, ठीक है, इसके मैं थ्री पॉइंट सेलेक्ट करता हूँ ए बी एंड सी, ठीक है। आप एक और सर्कल ड्रॉ करते हैं और उसके भी यही तीन पॉइंट्स मतलब कॉमन हो जाएं, तो वो मैं सर्कल इसी के ऊपर ही बना सकता हूँ, मतलब मैं इसको अलग से नहीं ड्रॉ कर सकता, मैं ओवरलैपिंग की फॉर्म में नहीं बना सकता, ठीक है। तो अगर मैं दो सर्कल्स की बात करता हूँ कि दो सर्कल हैं लेकिन उन वो उनमें तीन पॉइंट कॉमन है, ठीक है, तो इस तरीके से हम देख रहे हैं कि वो फिर ओवरलैपिंग नहीं हो सकते हैं, वो क्या होंगे, वो कॉन्साइड होंगे, ठीक है। कॉन्साइड मीन कि वो एक दूसरे के ऊपर ही आएंगे वो सर्कल्स, ठीक है, यानी कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स भी कह सकते हैं, लेकिन उनमें रेडियस चेंज होता है, इनका रेडियस भी चेंज नहीं होगा, ठीक है ना, इसलिए हमें इनको लिखना होगा कि ये कॉन्साइड करेंगे, ठीक है जी, कॉन्साइड। तो इसको मैं स्पेलिंग्स को यहाँ पर लिख देता हूँ, कॉन्साइड, ठीक है जी, आपको बात समझ आ गई है। और इसे नेक्स्ट प्रॉब्लम देखते हैं, उसको सॉल्व करते हैं। इसमें इस तरह से लिखा हुआ है कि the distance of a point inside the circle from its centre is dash than radius, यानी कि डिस्टेंस लेना अपने पॉइंट का जो कि सर्कल के अंदर है उसके सेंटर से, तो वो रेडियस से क्या होगा, जाहिर बात है कि कम आएगा, क्योंकि रेडियस से ज़्यादा आया तो सर्कल से बाहर होगा और कम हुआ तो सर्कल के अंदर होगा। जैसे अगर फ़र्ज़ करें ये एक सर्कल है और ये पॉइंट ओ जो है यहाँ पर, ये इसका सेंटर है, ठीक है। अब सेंटर से लेकर सर्कल की बाउंड्री तक का डिस्टेंस होता है ये रेडियस कहलाता है। अब एक पॉइंट है जो कि यहाँ पर है फॉर एग्जांपल, अब मैं अगर इसका डिस्टेंस मेजर करता हूँ सेंटर से लेके वो ए, ए पॉइंट तक, ठीक है, तो ये आप देखेंगे ये इस आर रेडियस से कम ही आएगा, इसीलिए सर्कल के अंदर है। बराबर हो गया तो सर्कल का पॉइंट हो जाएगा, यानी सर्कल की बाउंड्री पे आ जाएगा, इसलिए यहाँ पे हम लिखेंगे less than the radius. Next question है कि the distance of a point outside the circle from its centre is dash than the radius. तो याद रखें कि अगर एक पॉइंट जो है वो सर्कल से बाहर है, यहाँ पर है, और ये सर्कल का सेंटर है फॉर एग्जांपल, तो अगर आप इसका डिस्टेंस लेंगे पी तक का, तो ये सर्कल से बाहर है, ठीक है ना, और रेडियस सर्कल की बाउंड्री तक का डिस्टेंस होता है, तो ये हमेशा रेडियस से बड़ा ही आएगा डिस्टेंस, जैसे हमें नज़र भी आ रहा है। तो यहाँ हम लिखेंगे is greater than, ठीक है, ग्रेटर देन, इसके स्पेलिंग्स को यहाँ लिख लेते हैं ग्रेटर के, is greater than the radius. तो इस तरीके से हम इस बात को समझ सकते हैं। नेक्स्ट स्टेटमेंट है कि circle has only dash centre. तो अगर मैं एक सर्कल बनाता हूँ तो आप देख रहे हैं कि सर्कल का जो सेंटर होता है वो एक ख़ास फिक्स पॉइंट होता है जिसका फासला, जिससे तमाम पॉइंट्स का फासला बराबर आ रहा होता है। यानी सर्कल का आप कोई भी पॉइंट रैंडमली पिक करते हैं तो आप कहीं से भी उसका डिस्टेंस ले लेते हैं सेंटर से बाउंड्री तक का, तो वो हमेशा बराबर आता है, इसलिए सेंटर चेंज नहीं होता, ठीक है। तो हम कहेंगे circle has only one centre, ठीक है। तो इसी के से आंसर हम इस क्वेश्चन का कर सकते हैं। नेक्स्ट स्टेटमेंट है कि one and only one circle can be drawn through three dash points. तो यहाँ पर आएगा नॉन कोलिनियर पॉइंट्स, यानी कि एक ही सर्कल बन सकता है तीन नॉन कोलिनियर पॉइंट्स से। नॉन कोलिनियर का मतलब है कि ऐसे पॉइंट्स जो एक लाइन के ऊपर नहीं आते, ठीक है, नॉन कोलिनियर, ठीक है, L I N E A R है ये स्पेलिंग में, ठीक है ना। तो इसको हम यहाँ से समझ भी सकते हैं कि जैसे एक सर्कल आपको नज़र आ रहा है, अगर मैं इसके खुद से भी कोई भी तीन पॉइंट सेलेक्ट करता हूँ, चाहे वो बहुत करीब भी क्यों ना हो या बहुत दूर भी क्यों ना हो, तो हम देखेंगे कि उनको ज्वाइन करने से हमेशा एक ट्राइंगल बनती है। आप यहाँ से देख सकते हो ट्राइंगल हमेशा तीन नॉन कोलिनियर पॉइंट्स को ज्वाइन करने से बनती है। तो ये भी बात हमें यहाँ से क्लियर हो जाती है कि जो तीन पॉइंट्स हैं अगर वो नॉन कोलिनियर होंगे तो उनसे सिर्फ और सिर्फ एक ही सर्कल जो है वो ड्रॉ किया जा सकता है। नेक्स्ट स्टेटमेंट है कि angle inscribed in a semi circle is a dash angle, यानी कि अगर एक सेमी सर्कल में ड्रॉ करता हूँ, फ़र्ज़ करें मैं, अ, यहाँ पर इस सर्कल को डायमीटर की मदद से बिल्कुल दो हिस-, बराबर हिस्सों में डिवाइड कर देता हूँ, ठीक है। जैसे यहाँ पर आपको नज़र आ रहा है कि ये अगर सेंटर ऑफ the circle था तो ये अगर आप देखें तो ये डायमीटर डॉटेड लाइन जो है रिप्रेजेंट कर रही है, ठीक है, ये भी। अब ये जो है सेमी सर्कल है और इसका जो इंस्क्राइब एंगल होगा वो कैसे बनेगा कि इसके ऊपर हमने, इसके ऊपर हमने क्या करना है जी कि एक पॉइंट सेलेक्ट करना है ए बी आर के ऊपर और दो कॉर्ड्स ड्रॉ करनी है, यानी ए को इस पॉइंट से ज्वाइन करना है, फ़र्ज़ करें ये पॉइंट जो है इसको मैं कह रहा हूँ सी पॉइंट, ठीक है, और फिर इसी सी पॉइंट को आप बी से भी ज्वाइन करेंगे, मतलब ये दो कॉर्ड्स बन गई जिनका एक ही कॉमन पॉइंट है on the circumference of the arc. अब ये सेमी सर्कुलर आर्क है तो ये एंगल हमेशा इसमें 90 डिग्री का बनता है, चूँकि ये एंगल जो सरकम एंगल होता है हमेशा, ये जो सेंट्रल एंगल हो रहा है यहाँ पे, मतलब अगर इस सर्कल को मैं कंप्लीट कर लेता तो ये दूसरी आर्क जो सेमी सर्कल है उसका जो सेंट्रल एंगल है वो 180 डिग्री बन रहा है, एक स्ट्रेट लाइन का एंगल जो होता है 180 डिग्री होता है तो ये हमेशा उसका हाफ होता है सरकम एंगल, ठीक है। तो ये सेमी सर्कल के केस में इंस्क्राइब एंगल जो होगा इज ऑफ 90 डिग्री या राइट एंगल आप इसको कह सकते हैं, is of right angle. तो इसी के से ये प्रॉब्लम भी हम जो अंडरस्टैंड कर सकते हैं। नेक्स्ट प्रॉब्लम है कि इसमें लिखा हुआ है if two circles touch each other the point of dash and their dash are collinear, यानी कि अगर दो सर्कल्स, अ, फर्ज करें यहाँ पे मैं दो सर्कल जो है वो ड्रॉ करता हूँ सबसे पहले जी, जैसे आपके स्क्रीन पे नजर आ रहा है कि दो सर्कल्स हैं जो एक दूसरे को टच कर रहे हैं एक पॉइंट पे, ये है सी पॉइंट, ठीक है। अब the point of contact, ये जो सी पॉइंट है, ठीक है, इसको हम पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट लिखेंगे इधर, कॉन्टैक्ट, and their centres. क्योंकि ये आप देख सकते हैं कि अगर ये एक सर्कल का सेंटर ए पॉइंट है और दूसरे सर्कल का सेंटर बी पॉइंट है तो ये हमेशा एक ही लाइन के ऊपर लाई करते हैं। इसके ऊपर हमने काफ़ी डिटेल में बात की हुई है कि अगर हम इस सी पॉइंट से, जो पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट है इन दोनों सर्कल्स का, अगर यहाँ से एक टेंजेंट ड्रॉ करें लाइन, तो टेंजेंट चूँकि रेडियल सेगमेंट के साथ हमेशा 90 का एंगल बनाती है, तो ओ जो सी बी है इसके साथ भी ये लाइन जो है, इसको अगर मैं टी कह रहा हूँ, 90 का एंगल बनाएगी, और यही लाइन जो टी है ये सी ए के साथ भी 90 का एंगल बनाएगी। यानी अगर हम यूँ देखें तो एंगल जो ए सी बी है एक स्ट्रेट एंगल बन रहा है, 90 प्लस 90 दोनों एंगल ऐड हो जाएंगे तो 180 डिग्री, यानी ये कोलिनियर पॉइंट्स हो जाएंगे। तो इसका मतलब ये तीनों पॉइंट्स एक ही लाइन के ऊपर लाई कर रहे हैं, ठीक है। एंड देयर सेंटर्स, तो यहाँ पे हम लिखेंगे सेंटर्स, सेंटर्स आर कोलिनियर, ठीक है। तो इस तरीके से ये बात भी हम अंडरस्टैंड कर सकते हैं। अब इस स्टेटमेंट में अगर आप देखें तो ये लिखा हुआ है कि if two circles touch each other their point of contact and centres are, मतलब वही जो अभी हमने जैसे बनाई थी डायग्राम, उसी को अगर मैं दोबारा ड्रॉ कर लेता हूँ कि, कि अगर दो सर्कल जो है वो इंटरनली एक्सटर्नली टच करें या इंटरनली, ठीक है ना, यानी इस सर्कल के अंदर एक और सर्कल मैं बना लूँ इस तरह से, वो इंटरनली हम कह सकते हैं कि टच करें, उस केस में भी ये पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट और इनके जो सेंटर्स हैं अगर हम इनको ज्वाइन करेंगे तो एक स्ट्रेट लाइन में आएंगे ये, मतलब ये तीनों पॉइंट्स जो होते हैं वो कोलिनियर होते हैं। यानी अगर इंटरनली इंटरसेक्टिंग सर्कल हैं या एक्सटर्नली इंटर, इंटरसेक्टिंग सर्कल हैं, दोनों सिचुएशंस में, ठीक है ना, दोनों सिचुएशन में ये जो पॉइंट्स होते हैं ये किस पे आते हैं, एक ही लाइन पर आते हैं। तो हम यूं कहेंगे कि if two circle touch each other their point of contact and centres are collinear, तो हम यहाँ पे कोलिनियर लिख देंगे। नेक्स्ट प्रॉब्लम है, इसमें लिखा हुआ है कि from a point outside the circle dash tangents can be drawn, यानी अगर मैं एक सर्कल यहाँ पे ड्रॉ कर लेता हूँ, चलें यहाँ पे मैं सर्कल ड्रॉ करता हूँ। अब इस सर्कल से बाहर एक पॉइंट सेलेक्ट किया मैंने, फॉर एग्जांपल ये पी। अब देखें इस पी पॉइंट से मैं दो टेंजेंट्स जो है वो ड्रॉ कर सकता हूँ इस तरीके से, यानी एक टेंजेंट ऐसी लाइन को कहते हैं जो सर्कल को एक पॉइंट पे टच करती हुई गुजरी होती है और उसके इंटीरियर से पास नहीं करती, ठीक है। इसी तरीके से इसी पी पॉइंट से मैं एक और टेंजेंट जो है वो लाइन ड्रॉ कर सकता हूँ जो सर्कल को एक पॉइंट पे टच कर सकती है, अंदर से पास नहीं होगी। तो हमने देखा कि इस पी पॉइंट से जो आउटसाइड द सर्कल है कितने टेंजेंट्स हम ड्रॉ कर सकते हैं, दो। तो हम यहाँ पे लिख देंगे two, two tangents can be drawn. तो इस तरीके से ये प्रॉब्लम जो है वो हम सॉल्व कर सकते हैं। अब इस वीडियो को मैं कंटिन्यू कर रहा हूँ नेक्स्ट वीडियो में, चूँकि अब इसके जो बाकी पार्ट्स हैं क्वेश्चन नंबर थ्री के, मतलब अभी हम थर्टीन तक पहुँचे हैं तो इसके ऑनवर्ड टोटल ट्वेंटी फाइव पार्ट्स हैं, तो मैं नेक्स्ट वीडियो में वो आपसे जो है वो एक एक करके डिस्कस करूँगा।